कि नुश्कार आप देख रहे हैं के मांस न्यूज हर समय आपके शाथ कुरोना जैसी भैंकर महामारी के खिलाप जंग लड़ रहे बीर युद्धाओं को केंद्री मानवा अधिकार सेवा संगठन नहीं दिल्ली का शुल्यूट केंद्री मानवा अधिकार सेवा संगठन नहीं दिल्ली ने आजम गड़ तर्मा ब्लाग के पता देखा यू ने प्राट्विक स्वास केंद्र तर्मा जाकर डाक्टर टिम को फूल माला वफल देकर किया शम्मानित कहा कि आप कुरोना महामारी के लिए लड़ाए लड़िये ह आपके साथ सदय तयार रहेंगे पेशा हमारे समाधाता दिपक सिंग की एक रिपोर्ट कर मैं हुद इपक कुमार सिंग और आप देख रहे हैं केमास इस समय मवजूद है आजमगर जिले के तर्मा प्राथमिक स्वास केंद्र पर जहां पर केंद्री मानवदिकार सेवा आजमगर तर्मा की टीम ने आस यहां पर डाक्टरों को संवानित किया है एक चीज़ मैं आपको बता दू कि अभी कोरोना जैसे भेंकर महामारी में हमारे देश के ऐसे युद्धा जो दिन रात मेहनत करके कोरोना को हराने की लिल लेगे हैं ऐसे डाक्टरों को संगठन के वारा सम्मानित किया गया है हमारे साथ बात करने के लिए जूर रहे हैं और कैसे बचाव किया जा सकता हूं सीधा बात करते हैं दर सभी को लगता है यहाँ परिवार सब का है लेकिन देश के लिए और समाज के लिए जो है जो दाइत पर है जो गवर्मेंट ने हम लोगों को दिया हुआ है और उस कीमत को जो है कि हम लोगों को चुकाना है और बहुत जिमेदारी के साथ इस बात को महसूस करते हैं कि लिए फ्रंट लाइन वारियर्स तो इस चीज को हम लोगों को निभाना है जब तक भी बीमारी यह आपदा जो है जैसे चली नहीं जाती है तो हम पूरा समय पूरा समूँ पूरे हिंदुस्तान पूरा डॉक्टर का समूँ इस कांको करता रहे हैं जिस तरह से सर यह जो बीमारी केसे की संक्या है लगातार बढ़ रही है इसकी बात भी जगा जगा सोशल डिस्टेंस को म लोग हलके में ले रहे हैं यह निश्चित रूप से बहुत चिंताजनक स्थिति है क्योंकि बहुत सारे मानकों पर आ रहा है कि यह चीज बहुत तेली से बढ़ रही है भासरकार ने बहुत सही समय पर इसके लिए कदम उठाया ताकि लोकडाउन का फालन हो सके लेकिन समय में जब उसको कोई डियाग्नोस नहीं किया सकता है इस चीज को लोग समझ नहीं पा रहा है कि वह डियाग्नोस अकर नहीं भी हो पा रहा है तब भी वह एक पोटेंट केरियर है तो जिस दिन लोग इस बात को समझ जाएंगे कि कि किसी को भी हो सकता है तो उसको लगता ह नहीं है बहुत थोड़े से हमारे साथ ही हैं जो इन बातों को अभी नहीं समझपा रहें मैं सभी से दर्खवास करूंगा हाज जोड़के दर्खवास करूंगा कि सभी लोग प्रिपा करके अपने घरों में रहें अती आवश्चक कारेवर्ष ही अस्पताल में या किसी भी किराने की दुकानों पे जिन से बिल्कुल जीवन यापन होता है कि अब उन्हीं सेवाओं का उभ्भोग करें और घरों में रहें सुरक्षेत रहेंगे तो देश आगे बहुत बढ़ेगा अगर सुरक्षे कि आया हुआ सोसल डिस्टेंस को मेंटन किया जा सके और इसीक साथ संगठन के पता अधिकारियों से भी हम बात करेंगे जिन्हों डॉक्तर को संबानित किया है अधिक लोग जो है सोसल डिस्टेंस को मेंटन नहीं को पार रहे हैं क्या वज़ा है क्या का रहा है अधिक आधिकार शेवा संग्ठन आजमगर्ड तरवा ब्लाक को साध्यच रबिन दुकमार जी इसे बात करते हैं कि आज इन्हों ने जो संबानित किया है यहां पर डॉक्तर की टीम को संबानित किया है यह बताएगे आपको कैसा लगा आपको क्या करने चाहें संबानित कर रहा है अपना जान जोखिन डाल के जनता कर रहा है फबली कर रहा है इसलिए हम लुग इनको संबानित कर रहा है ताकि और चलके आगे अगे नहीं कुरोना वारस को हराने के लिए और चाहना चाहरा और कोरोना वारेस बीकर तोरेस बचाओ के बारे में आपका च्छा मेरा समुठ्वा आज विक बचाओ पर तरहीं हे समय जगा जगा alive?' सबसे जएधा महतबन में शुरच्षीत हैं, आप आप सब्सक्रा पालन करा है। जिस प्रकार से आपने देखा कि हमारी साथ अभी प्राथनिक स्वास्ट के डॉक्टर की पाइनल की जो टीम थी हमसे बात की पुरोना जाग वायरस को लीकर लोगों को जागदूप भी किया जो उन्होंने आहवान किया एक लोग सोसल डिस्टेंस को मेंटेन करें और जिन्द कुमार के साथ दिपक्सिंद केमास